भावियों और भेनों, आज केवडिया गुजरात के सुदूर इलाके में बसा, एक छोटा सा ब्लॉक नहीं रह गया है, बलकि केवडिया बीश्वके सबसे बड़े टूरिस्ट डेशनेशन के रुप में आज उभर रहा है। Statue of Unity देखने के लिए अब Statue of Liberty से पर जादा टूरिस्ट पहुँचने लगे हैं। अपने लोगकारपन के बाद करीब करीब पचास लाक लोग Statue of Unity को देखने आ चुके हैं। कोरोना में महिनों तक सब कुछ बंद रहने के बाद अब एक बार फिर के वड़िया में आने वाले टूरिस्टों के सग्या तेजी से बढ़ रही है। एक सरवे में अनुमान लगाया गया है कि जैसे जैसे केनक्टिविटी बढ़ रही है बविश में हर रोज एक लाख तक लोग के वड़िया आने लगेगी है। साथियों, छोटा सा खुबसूरत के वड़िया इस बात का बहत्रीन उधारण है कि कैसे प्लान तरीके से परियावरण की रक्षा करते हुए एकोनमी और एकोलोजी दोनों का तेजी से विकास किया जा सकता है। यहां इस कारकम में उपस्तित बहुत से गणमान्य लोग शाहिद के वड़िया नहीं गए होंगे। लेकिन मुझे भी स्वास है कि एक बार के वड़िया की विकास यात्रा देखने के बाद आपको भी अपने देश की इस शांदार जगह को देखकर के गर्व होगा। साथियों मुझे आद है जब शुरू में के वड़िया को दुनिया का बहतरीन फैमिली टूरिस्ट डेजिनेशन बनाने की बात की जाती थी तो लोगों को यह सपना ही लगता था। लोग कहते थी यह संभवी नहीं है, हो ही नहीं सकता। इस काम में तो अडेकों दसक लग जाएंगे। खेर पुराने अनुभव के आधार पर उनकी बातों में तर्क भी था। न केवडिया जाने के लिए चौडी सडके, न उतनी स्ट्रीट लाइट हैं, न रेल, न टुरिस्टों के रहने के लिए बहतर इंतजाम। अपनी ग्रामिन पुर्ष्ट भूमी में केवडिया देश के अन्य छोटे से गाउं की तरह ही एक था। लेकिन आज कुछी वर्षों में केवडिया का काया कल्प हो चुका है। केवडिया पहुंचने के लिए चौडी सडके हैं, रहने के लिए पूरा टैंड सीटी हैं, अन्य अच्छे इंतजाम हैं, बहतरीन मोबाइल कनेक्टिविटी हैं, अच्छे अस्पताल हैं, कुछ दिन पहले सी प्लेन की सुविदा शुरू हुई हैं, और आज देश के इतने सारे रेल रूट से के बढ़िया एक साथ जुड गया है। ये शहर एक तरह से कंप्लीट फैमिली पैकेज के रुपे सेवाई दे रहा है। स्टेजी अफिनिटी और सरदार सरो और बांत की भव्यता उनकी विशालता का हैसास आप के बढ़िया पहुँचकर ही कर सकते हैं। अब यहां सेंकडो एकड में फैला सरदार पटेल जूलोजिकल पार्क है। जंगल सफारी हैं एक तरफ आयुरुवेद और योग पर आधारित आरोग्य वन हैं। तो दूसरी तरफ पोशन पार्क हैं रात में जगमगाता गलोग गार्डन हैं। तो दीन में देखने के लिए टैक्टस गार्डन और बटलफाइल गार्डन हैं। टुरिष्टों को घुमाने के लिए एक तक क्रूज है तो दूसरी तरफ नवजवानों को साहस दिखाने के लिए राप्टिंग का भी इंतजाम है। यानि बच्चे हो युवा हो या बुज़ुर सभी के लिए है बहुत कुछ है। बढ़ते हुए परियतन के कारण यहां के आदिवासी वाओं को रोजगार मिल रहा है। यहां के लोगों के जीवन में तेजी से आदूनिक सुविदाएं पहुँच रही है। कोई मैनेजर बन गया है, कोई कैफे ओनर बन गया है, कोई गाइड का काम करने लगा है। मुझे आद है, जब मैं जूलोजिकल पार्क में पक्षियों के लिए विशेश एवेरी डॉम गया था, तो वहाँ एक स्थानिय महिला गाइड ने बहुत विस्तार से मुझे जानकारी दी थी। इसके अलावा केवडिया की स्थानिय महिलाएं उनको हेंडी क्राप के लिए बनाये विशेश एक्ता मौल में अपने सामान की विग्री का मोका मिल रहा है। मुझे पताया गया है कि केवडिया के आदिवासी गाउं में 200 से जान्दा रूम्स की पहचान करके उन्हें टुरिश के होमस्टे के तौर पर विक्सित किया जा रहा है। बाई और बहनों केवडिया में जो रेलवे स्टेशन भी बनाया गया है उसमें भी सुविदा के साथ साथ तूरिजम का ध्यान रखा गया है। यहां ट्राइबल आर्ट गैलेरी और एक वियूइंग गैलेरी भी बनाई जा रही है। इस वियूइंग गैलेरी से परियाटक स्टेश उब यूनिटी को देख पाएंगे। साथियों इस प्रकार के लक्ष और लक्ष केंदरित प्रयास भारतिय रेल के बदलते स्वरुप का भी प्रमाण है। भारतिय रेल पारमपारिक सवारी और मालगाड़ी वाली अपनी भूमगा निबाने के साथ ही हमारे प्रमूग टुरिस्ट और आस्था के जुड़े सरकीट को भी सीधी कनेक्टिविटी दे रही है। अब तो अनेक रूट्स पर विश्टाडोम वाले कोचीच भारतिय रेल की यांत्रा को और आकरशक बनाने वाले हैं। अमदाबाद, केवडिया, जन्शताब्दी एक्सप्रेस भी उन ट्रिनों में से होगी जिसमें विश्टाडोम कोच की सुविदा मिलेगी।